मैं डॉक्टर वेद प्रकाश नवादा बिहार मेरा यह हिपनोसी सोडियो विशेश रूप से किसी वीत्र के रोग से बचाव के लिए आपकी रोग प्रतिरोधक छमता को बढ़ाने तथा इसकी वज़ा से होने वाले मानसिक अवसाद से बचाद निकली डिजाइन किया गया है इसमें उप्योग की गई उच्ची हिपनोथिरेपी तकनीक के कारण आपके मन से अनावस्यक चिन्ता और तनाव दूर हो जाता है अंदर से उर्जावान और स्वस्त महसूस करते हैं साथ ही साथ यह आपके सरीर की रोग प्रतिरोधक छमता को भी बढ़ाने में मदद करती है तो आईए आज का सेशन शुरू करते हैं अपने आपको बिल्कुल आराम दायक स्थिती में लाएं और रिलाक्स करें धीरे से अपनी पलकों को बंद करें और रिलाक्स होने दें ताकि आप पूरी गहराई से मेरे इस रिलेक्सेशन को महसूस कर सकें एक गहरी सासे लें धीरे से छोड़ दें दूसरी गहरी सासे लें जितनी आपले शक्ते हैं और इसे धीरे से छोड़ दें और अब तीसरी गहरी सासे लें और इसे तीन सेकेंड तक रोख करके रखें अब सास छोड़ें और रिलाक्स करें हर सास के साथ अपने आपको रिलाक्स करने की कोशिस करें धीमी गती से सास को लेते रहें अब कलपना करें कि एक कोमल कोहरा छट से नीचे की ओर आ रहा है ये धीरी धीरी नीचे आ रहा है और इसने आपके सर से लेकर की आपके पैरों तक पूरे शरीर को ढख लिया है इस कोरे से ढखते ही आपका शरीर पहले से और भी ज़्यादा रिलाक्स और शांत महसूस कर रहा है आप और भी ज़्यादा आरामदायक इस्तिती में जा रहे हैं आप ध्यान दे रहे हैं कि सर से लेकर के पैर तक आप पूरी तरह से रिलाक्स महसूस कर रहे हैं आपकी पलकों में धीरी धीरी भारी पना रहा है आपके जब्डों के सभी मसल्स धीले और रिलाक्स हो रहे हैं आपके मुँख के सारे मसल्स रिलाक्स हो रहे हैं जैसे जैसे ये कोहरा आपके सरीर को ढख रहा है आप पहले से और भी ज़्यादा रिलाक्स होते जा रहे हैं आपके गर्दन और आपके कंधे रिलाक्स होते जा रहे हैं आपके हाथ और हाथ के अंगुलियां धीरी धीरी रिलाक्स हो रहे हैं आपके हाथों में भारी पन बढ़ता जा रहा है आप अंदर से बिलकुल शान्त और अस्थिर मसूस कर रहे हैं आप अपने चाती और पेट को रिलाक्स मसूस कर रहे हैं आपके पीठ और कमर बिलकुल रिलाक्स हो चुके हैं ये कोहरा आपके पैरों को भी रिलाक्स कर रहा है आप धीरी धीरी और जधा शान्त और भी जधा रिलाक्स मसूस कर रहे हैं रिलेक्सेशन की फिलिंग धीरे धीरे और गहरी होती जा रही है आपके पैरों से हर तरह का तनाव दूर हो रहा है और आपके पैरों के मसल्स धीले हो रहे हैं आपके पैरों की अंगुलियां भी रिलेक्स हो रही है आपका पूरा शरीर धीला पड़ रहा है आप धीरी धीरी और गहरी रिलेक्सेशन की अवस्थाम जा रहे हैं बाहर की दुनिया धुन्दली होती जा रही है अब आप अपने अंदर की दुनिया की यात्रा कर रहे हैं आप और भी ज़्यादा रिलेक्स हो रहे हैं धीरी धीरी आप गहरी और गहरी रिलेक्सेशन की अवस्थाम जा रहे हैं अगर आपका मन भटकता है तो इसे रोकने की कोशिश न करें आपका मन जहां भी जा रहा है उसे जाने दें मेरी आवाज शदा आपके शाथ रहेगी आपके सबकॉंसेस माइंड मेरी सभी बातों को बड़े ही ध्यान से सुन रहा है जहां कहीं भी आप रहेंगे मेरी आवाज सुनते ही आप मेरी आवाज के तरफ आकर्शित हो जाएंगे आप और भी ज़्यादा शान्त और रिलेक्स महसूस करेंगे अब आप पूरी तरफ शान्त और रिलेक्स्ड हैं अब मैं चाहता हूँ कि आप ये कल्पना करें कि आप एक खुपसूरत पहाड़ी के उपर हैं वहाँ चारो तरफ हरी भरी घाश है आसमान खुपसूरत नेले रंग का है सूरज चमक रहा है आप पेड़ों को उपर से देख शकते हैं आप चारो तरफ फैली भी हर्याली को भी देख रहे हैं पहाड़ी के नीचे एक सुन्दर सजील आपको दिख रहा है जो बहुत गहरी है और इसका पानी बिलकुल साफ और नेले रंग का दिख रहा है ये जील बहुत ही ज़्यादा शुन्दर है जील का पानी सूरज के रोशने में चमक रहा है आप इस खुपसूरत जील को पास से दिखना चाहते हैं जैसे जैसे आप जील के पास पहुँचेंगे मैं एक से बीस तक गिनूँगा आप धीरी धीरी और रिलेक्स होते चले जाएंगे अब आपको एक रास्ता दिख रहा है जो सुन्दर जील तक जाता है अब आप जील तक पहुँचने के लिए अपना कदम बढ़ाना चाहा रहे हैं एक आपने पहला कदम बढ़ा चुके हैं दो आप धीरी धीरी पहाड़ी से नीचे उतर रहे हैं तीन आप आसपास के पेड़ों को भी देख रहे हैं चार आप बिल्कुल रिलेक्स्ट और अराम दायक स्थिती में हैं पांच यहां सब कुछ बहुत ही ज़्यादा सुन्दर है छे आप धीरी धीरी पहाड़ी से नीचे उतर रहे हैं साथ आप जील की उर बढ़ रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा रिलेक्स मसूस कर रहे हैं आठ और भी ज़्यादा रिलेक्स और भी ज़्यादा शान्त और हलका पन महसूस कर रहे हैं नौ इस रास्ते पर चलते हुए आप और भी ज़्यादा रिलेक्स महसूस कर रहे हैं दस इग्यारह आप बिलकुल शान और अराम दायक्स महसूस कर रहे हैं बारह तेरह आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा महसूस कर रहे हैं चौदह पंद्रह आप रिलेक्स्ड और आराम दायक्स महसूस कर रहे हैं शोलह अब आप गहरी निंदी में सोना चाहते हैं शत्रह आप नीचे उतरते विये बहुत ही खुश और आराम मसूस कर रहे हैं अठारह आप गहरी निंदी में सोना चाहते हैं गहरी निंदी में सोना चाहते हैं अब बहुत ही ज्यादा गहरी रिलेक्स्ड शान्त और आराम दायक्स महसूस कर रहे हैं अब आप और भी ज़्यादा गहरी निंदी में सोना अब कल्पना करें कि एक चमकदार रोशनी आपके सर के उपर चमक रही है यही वह रोशनी है जो आपके सभी बीमारियों को ठिक कर सकती है आपके तनाव को कम कर सकती है और आपकी एमियूट्री को भी बढ़ा सकती है ताकि आप किसी भी भ्यंकर बीमारी जैसी कोई भी बीमारी से आप आसानी से लड़ सकते हैं किसी भी भ्यंकर बीमारी की समश्या वास्तविक है और आपको इस पर ध्यान देना चाहिए लेकिन इसकी वजह से आपके अंदर तनाव पैदा हो जाता है और तनाव के कारण आपकी एमियूट्री पावर कमजोर पड़ने लगती है जब आप तनाव में होते हैं तो पूरी छमता का उपयोग आप नहीं कर शकते जब तक इसे शमाप्त नहीं कर लेते हमें अपनी पूरी छमता का उपयोग करना चाहिए सर पर चमक रही ये रोश्णी जो नीले रंग का है उसका लाब उठाएं आपकी सारी बिमारियों को ठीक कर सकती है अब आप ये महसूस करें कि यही नीली रोश्णी आपके शरीर के अंदर प्रिवेश कर रही है और ये नीली रोश्णी शरीर में प्रिवेश करते ही आपका पूरा शरीर शान्द और रिलेक्स हो रहा है आपकी एमिटी पावर बढ़ रही है ताकि आप भयंकर से भयंकर बिमारी या महामारी से लड़ सकें अब जब आपका ये शरीर इस नीली दिव्वी रोश्णी से भर चुका है तो आपको किसी भी बिमारी से डरने की जरुवत नहीं है क्योंकि अब आपका शरीर भयंकर से भयंकर बिमारी से लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हो चुका है अब ये किसी भी तरह की बिमारी आपको कुछ भी नहीं बिगाड सकती आप किसी भी तरह के महामारी से बचने के लिए सभी सावधानियां बरत्ते हैं प्रन्तु अब आपकी शक्तिशाली एम्यूटी पावर पहले से बहुत ही ज़्यादा मजबूत होग चुकी है और किसी भी बिमारी से निपटने के लिए पूरी तरह तयार है अब मैं एक से पांच तक गिनूँगा मेरे पांच गिनते ही आप आखें खोल लेंगे और बहुत रिलेक्स, सांत और हलकापन महसूस करेंगे और ऐसा लगेगा जैसे आपने पूरी रात एक गहरी निन्द ली हो एक, धीरी धीरी आपकी निन्द वापस आ रही है दो, आप बहुत ही अच्छा महसूस कर रहे हैं और निन्द से वापस आ रहे हैं तीन, आपका दिमाग बहुत ही किलियर है और ऐसा लग रहा है जैसे आपने पूरी रात एक बहुत ही गहरी निन्द ली हो चार, आपकी आखें धीरी धीरी खुल रही है और पाँच आपकी आखें पूरी तरह से खुल चुकी है पूरी तरह से जागे हुए और आप बहुत ही अच्छा महसूस कर रहे हैं मैं डॉक्टर वीद्प्रकाश